मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो? क्या आपका मन अभी असांत है? असांत मन चिंता को जर्म देता है और चिंता मन को असांत कर देती है जिससे निरासा ही उत्पन होती है और निरास मन असफलता का कारण बगता है इसलिए मेरे प्यारे बच्चों, आत्म विश्वांस अच्छा होता है लेकिन जब वो आत्म विश्वांस व्यक्ति के एहंकार में परिवर्तित हो जाता है तो वो ही आत्म विश्वांस व्यक्ति को निर्वल बना देता है मेरे प्यारे बच्चों ग्यान को अपनी तक्सीमित रखना ग्यान का अपमान होता है और ग्यान का अपमान एक एहंकारी ही कर सकता है क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों जिस प्रकार सुछ की अनभूती के लिए दुख का आभास होना बहुत ज़्यादा अनिवारे है उसी प्रकार साहस की अनभूती के लिए भै का सामना भी अनिवारे हो जाता है मेरे बच्चों अच्छा और बुरा दोनों वक्त आपको याद रखने चाहिए क्योंकि बुरे वक्त में अच्छे समय की यादें सुकून देती हैं और अच्छे वक्त में बुरे समय की यादें आपको चोकरना बना देती हैं मेरे प्यारे बच्चों, जब जल गंदा होता है, उसे हिलाते नहीं है, बलत की सांथ छोड़ देते हैं, जिससे जो गंदगी होती है, वो नीचे बैठ जाती है, इसी प्रकार से जीवन में परेशानिया आने पर बीचैन होने के बजाए, सांथ रहकर विचार करें, और उसका हर डूंडेंगे तो आपको जरूर मिल जाएगा, मेरे प्यारे बच्चों, कभी परेशानियों से गपराना नहीं, क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा